तो यह है हमारा दूसरा सम जो उनिवर्शिटी में बहुत बार आया है ठीक है तो इसको भी सेम पिछले सम के जैसे ही solve करना है तो सबसे पहले यही फॉर्मॉला है हमारे पास ठीक है तो इसमें RHS को solve करेंगे सबसे पहले ठीक है तो RHS लिखा मैंने RHS इक्वल to integration 0 to infinity जो भी थ अलफा लिखा अभियां पर function कैया मेरा ठिक है function का है यह जो टम जरो यहां पर रेगा वो मेरा function रेगा ठिक है तो log वन अपॉन एक्ञच स्क्वार अपॉन X स्क्वार ठिक है तो यह अपर मैंने dx लिक दिया यह यह तो मुझे प्रूफ करना है ठीक है यह मुझे आंसर लिक्या आना है तो इतना चीज दो लिगा एफ के जगे पर जो भी था यह मैंने यहाँ पर उतार दिया अब मुझे अलफा से इसको डेरिवीट्यु करना है तो क्या करना पड़ेगा बात की पार्शल डेरिवेट्यु बर रहा तो one upon x square constant इसको भार ले लिया मैंने ठीक है अब यहाँ पर log ए ठीक है तो log का derivative क्या होता है आपको पता है one upon x तो मैं वह लिख दूहाँ one upon x के जगे पर क्या है one plus a square x square ठीक है मतलग x का derivative क्याता है one upon x तो यहाँ पर log a x का पर यह तो one upon x लिखा multiply ठीक है multiply इसका आगे partial derivative आगे होगा इसका one का क्या होता जीरो और a x square तो x square तो इसके लिए इसका derivative क्या होगा a x square का a से कर रहा derivative ठीक है यहाँ पर alpha sorry यहाँ पर alpha है constant है ठीक है यहाँ पर a है तो इसको मैं कुछ derivative करना है मुझे ठीक है तो a से करना है तो x constant हो बाहर लिया अभी log x से तो log x का derivative क्याता है one upon x फिर यहाँ पर अभी a से derivative करना है one का तो zero हो जाएगा यहाँ पर मैंने लिखा प्लस zero क्या होता है x square तो यह पार्ट इससे cancel हो जाएगा यहाँ से एक स्कार एक स्कार एक स्कार कैंसल तो बच्छा क्या इंटू डियक्स भी था तो बच्छा क्या मेरा आंसर वह लिखता हमें जिरो टू इंफिनिटी जिरो टू इंफिनिटी क्या बचा वन अप उन प्लस एक स्कार इंटू डियक्स यह बचा ठीक है तो अब मुझे इसका इंटिग्रेशन करना है सिंपलि अभी यहाँ पर यहाँ पर यहां पर वन प्लस एक स्कार होता होता है तो डर्द इंवर्स आता है आपको बता है तो यहाँ पर नहीं ची major इसको बढ़िक्रा इसको बाहर ले लिता हमें १िय też common ले ले तो वन आप उने कॉमन लिया मैंने तो यहाँ पर वन आप आजए गावन किए अब इसका ऐ बाहर आ गया ठीक है अब इसके बाद अभी इसको में अगर एक आपको फॉर्मॉला एक्स लिखता हूं एक फॉर्मॉला एक्सप्रेंड कर दो आपको पहले एक स्क्वार प्लास एक स्क तो मुझे क्या करना पड़ीगा। root में लिखा इसको square कर दिया। तो तो अभी a square होगा, x square । तो अभी answer क्याएगा इसके formula के साबसे वन अपोन-a e के जगे पर यह पूरा term हो थिक कहziehen तो इसके आने वाल है one upon a के जगे पर श Like when रूत इंटू 9 इंडर्स 10 यह आपर चाहएगा यहां पे यह पर यह बन्फ वह घाएगा इन्टू रूटे इसा हो जाएगा रूटे 10 इनवर्स एक और तो अभी मैं यहां पर लिए तो वन अपन ए जीरो टु इंफिनिटी ठीक है इंटिग्रेशन तो मैं कर चुग हूँ ठीक है इंटिग्रेशन कर दिया तो क्या आएगा मेरा रूट ऐ इंटू टेने लॉर्स रूट ए इंटू एकस प्लॅस Anne यहां एक्स में टीकलेशन इसमें इसमेंल इंटिग्रेशन है इसमें इनलमीत आきच है इसमें अब इनलमीत प्लाएं करना होता है इसमें इनती फ्रीरहु पिर जीरो झाल रहे है अगर पुट करूंगा, तो 10 inverse infinity क्या होता है, 90 होता है, ठीके, 10 inverse infinity क्या होता है, 90, तो क्या आएगा इसमें, root a, upon a, यह तो यह आगे यह पाट होगा, फिर infinity यहां पे पुट किया मैंने, तो क्या आएगा, पाई बाई 2, 90 माइनस अभी 0 पूट करूँ है, यहाँ पे तो कहाएगा 0, क्योंकि 10 इन्वर्स 0 क्या होता है, 0 ही होता है तो अब आंसर इसका क्या आएगा मेरा पाई रूट ए अपन 2A यह आगया, ठीक है, अभी इसको में, मल्टिप्लाइ करता हो, रूट A से ठीक है, मल्टिप्लाइ रूट A डिवाइड रूट A ठीक है, मल्टिप्लाइ रूट A, डिवाइड रूट A रूट A क्या होता है, A होता है, तो यह पूरा टर्म यहाँ से कैंसल हो जाएगा, ठीक है यहां पे मेरा बच क्या रहा है पाई बाई टू अपॉन रूट ए ठीक है अपॉन रूट ए इतना बच रहा है मेरा ठीक है अभी यह answer आगया मेरा लेकिन यह RHS का पाट हुआ ठीक है LHS में क्या हो देखते है ठीक है अभी तो एलेचेस का पार्ट में यहां पर मिटास दो भी यह सब ज़रोत नहीं तो अब यह आरेचेस का पार्ट मेरा पर ए लिखूँआ कि अब क्या करना है डी एये को यहां पर बेजना है यहां प्र वार आ गया अभी रूट ए थो रूट एका integration क्या होता है ठीक है तो अभी root है simply आपको समझो तो समलो root A है तो यहाँ पर उपर जाएगा तो यह 1 by 2 होगा 1 upon 2 A मतलब power इसका root क्या है 1 by 2 उपर लोगा तो इसको 1 by 2 यह हो जाएगा तो इसका integration करूँगा तो प्लस 1 आएगा upon 1 by 2 प्लस 1 आएगा ठीक है तो इसको add करूँगा तो क्या होगा 1 by 2 और इसको add करूँगा तो 1 by 2 ठीक है तो क्या आएगा इसका answer एपन 1 by 2 आ जाएगा नीचे 1 by 2 आ जाएगा ठीक है पावर आइड करने पे तो root A का integration 1 upon root A का integration क्या होता है root A multiply 1 by 2 उपर आएगा यह multiply 2 हो ठीक है तो आप simply याद रखो कि 1 by root A का integration क्या होता है 2 root A होता है ठीक है तो 2 cancel हो गया है मेरा ठीक है तो i plus c आएगा लेकिन c का value फाइंड करना पड़ेगा मुझे तो c का value find करने लिए का करना पड़ता है जो भी constant इसको 0 put करो तो a का value में यहाँ पर 0 आए है तो इसमेए भी A का value 0 put करना पड़ेगा यहाँ पर एका value 0 करूंगा तो क्या आएगा 1 प्लस 0 1 प्लस 0 इस वन लोग 1 इस 0 तो पुरा टम यहाँ पर 0 हो गाए तो आई का value में रहे जिरो मिला ठीक है यहाँ पर 0 मिला मिला जिरो मिला 1 upon 2 multiply 2 2 से 2 cancel प्लस C था यहाँ पे तो I का value मुझे यहाँ पे मिल रहा था root A into pi plus C तो अभी यहाँ पे इसको आगे continue में करता हुँ हम यहाँ यहाँ पे लिख लेना तो यहाँ पे अभी put करना पड़ता था put A equal to 0 तो यहाँ पे I I का value 0 यहाँ पे put किया मैंने और यहाँ पे भी 0 put किया और यहाँ पे pi लिखा plus C 0 equal to 0 plus C C का value यहाँ पे 0 मिला मुझे इसको यहाँ पे put कर दूँगा तो I का value मुझे मिल जाएगा pi by to root A तो यह होगा मेरा final answer ठीक है तो यह हम यह निकालना था देखो यह आगया answer ठीक है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आए होगा तो लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें और आगे के दो सम और है इसके जो युनिवर्सिटी में ज्यादा आते वो हम देखते ठीक है आगे के लेक्चर में ठीक है आज दूसरे वीडियो दूसरे वीडियो पुको